हेलो एवरीवन, दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज जो है 7 नवंबर 2023 के Daily Current Affairs सेशन में। और हर रोज की तरह उम्मीद करता हूं कि आपकी सबकी तैयारियां और आपकी सेहत जो है बहुत ही शानदार होगी, बहुत ही बढ़िया होगी। तो दोस्तों शुरू करेंगे आज का सेशन। और सेशन की दोस्तों पहली खबर बड़ी इंटरेस्टिंग है, लेकिन उससे पहले क्योंकि खबर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आज के इतिहास में, अभी तक के इतिहास में दोस्तों अगर आप क्रिकेट को जानते हैं, क्रिकेट को पहचानते हैं, तो भाई जो है अगर कल की खबर नहीं सुनी तो कुछ भी नहीं सुना। तो मैं दोस्तों जो वीडियो है हमारे बच्चों तक इसे शेयर कर लूं और ताकि भाई जो बच्चे अभी तक नहीं आए वो हमसे जुड़ सकें। और यहाँ पर इसको मैंने किया जो है दोस्तों खोला और मैंने इसको किया जो है अपना व्हाट्सएप खोला और इसके बाद जो है मैंने अपने जो विद्यार्थी हैं हमारे जो भी जुड़े हुए उनके साथ जो है मैं अब ये जो है शेयर कर रहा हूँ। तो चलिए बहुत ही बढ़िया। तो दोस्तों ये शेयर भी हो गई है ताकि विद्यार्थी जल्दी से हमारे साथ जुड़ सकें। और जो है मेरी आवाज़ और पिक्चर दोनों क्लियर हैं, ये भी एक बार जल्दी से बता दें ताकि सेशन की शुरुआत कर सकें। तो नितिन धीमान गुड इवनिंग जी। तो दोस्तों पहली जो खबर है क्रिकेट के वर्ल्ड कप से, दोस्तों वो क्रिकेट के इतिहास का जो है एक कह सकते हैं आप काला पन्ना जो है वो, वो जो है वो कल एडिशन हुआ, कल उसमें शामिल हुआ। अब ये इसको मैं एक काला पन्ना क्यों बोल रहा हूं, मैं इसको ब्लैक स्पॉट क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि दोस्तों इस स्पोर्ट से खेल की जो भावना है, जो क्रिकेट वर्ल्ड कप की स्पिरिट है, वो आहत हुई है। दोस्तों कल हुआ क्या था, बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच मैच था और अगर मैं उसके नतीजे की बात करूं तो बांग्लादेश ने कल का जो मुकाबला है श्रीलंका को 3 विकेट से हरा दिया। और दोस्तों ये पहली बार ऐसा मौका था जब क्रिकेट वर्ल्ड कप में बांग्लादेश ने श्रीलंकन टीम को हराया। हालांकि दोस्तों श्रीलंका से भी और मजबूत टीमें जैसे भारत ही ले लीजिए, भारत को भी कई बार बांग्लादेश, कई बार अगर आपको याद हो 2019 की बात कीजिए, 2007 की बात कीजिए, हम बांग्लादेश से ऑलरेडी हार चुके, लेकिन श्रीलंका कल पहली बार हारा। तो दोस्तों कल एक प्लेयर है जो है श्रीलंका के जिनका नाम था मैथ्यूज। तो दोस्तों जब मैथ्यूज हैं भाई वो बैटिंग करने आए तो क्या हुआ दोस्तों, मैथ्यूज जो हैं वो वहां पर जब बैटिंग करने आ रहे थे और आते ही दोस्तों जब उन्होंने अपना हेलमेट ठीक करना चाहा और हेलमेट क्योंकि जो उसकी जो स्ट्रिप थी वो एकदम से टूट गई, तो उन्होंने जो है वो ऑर्डर किया, वहां से संदेश भेजा कि मुझे एक नया हेलमेट जो है वो भेजा जाए। लेकिन वहां पर दोस्तों हेलमेट आते आते समय लग गया। आमतौर पे क्रिकेट में दोस्तों एक नियम है और वो नियम कहता है कि जैसे ही कोई बल्लेबाज आउट होता है तो उसके बाद 2 मिनट के आकर अंदर उस बल्लेबाज को जो है अपनी पहली गेंद खेलनी होती है। तो दोस्तों वो 2 मिनट से ज्यादा समय इस पूरे प्रोसेस में निकल गया, जिसके बाद जो है बांग्लादेश के कप्तान ने, बांग्लादेश की क्रिकेट टीम ने जो है अंपायर से भाई निवेदन या उनसे जो है कहा कि भाई ये तो आप नियमों का उल्लंघन कर रहे हैं और आपको जो है यहां पर इसको आउट दे देना चाहिए। यहां पर Shakib also ruled out for wrong cup due to injury. तो दोस्तों यहां पर आप देख रहे हैं पूरी की पूरी वो स्टोरी, जैसे कि यहां पर time out batters Andrew Jordan, ये दोस्तों कई सारे फर्स्ट क्लास क्रिकेट में हुआ है, लेकिन अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में देखें कल पहली बार हुआ। एंजेलो मैथ्यूज नाम था, बांग्लादेश श्रीलंका, हेलमेट का स्ट्रैप टूटने की वजह से, और ये, ये इस प्लेयर का दोस्तों ये तस्वीर आप देख रहे हैं और इसको थोड़ा समय लगा। हालांकि कल इंटरेस्टिंग बात यह भी थी कि जब जो शाकिब हुसैन और बांग्लादेश के प्लेयर, अ, टाइम आउट जो है मांग रहे थे, एक बार में अंपायर्स को लगा कि शायद वो मजाक कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों उसके बाद जो है मामला संजीदगी में, मामला सीरियसनेस में बदल गया और मैथ्यूज को जो है वापस जो है वो आना पड़ा। तो दोस्तों ये जो है वापसी, अ, जो आना पड़ा और बाद में हम देखते हैं ज्यादा रन नहीं बना पाए और इजीली बांग्लादेश ने जो लक्ष्य था 280 रन का वो अचीव कर लिया। दोस्तों कल खेल भावनाएं आहत हुई और हम देखते हैं कि ये जो आउट दिया गया इसकी वजह से जब लास्ट में बांग्लादेश मैच जीता तो दोस्तों आमतौर पे दोनों टीम्स के बीच जो है एक आप कह लीजिए एक जो है स्पोर्ट्समैनशिप को बढ़ावा देने के लिए एक हेलो हाय दोस्तों हाथ सभी खिलाड़ी एक दूसरे से मिलाते हैं, लेकिन उसके बाद बांग्लादेश के प्लेयर्स ने बांग्लादेश के प्लेयर्स के साथ हाथ मिलाने से भी मना कर दिया। कल का दिन बांग्लादेश के इतिहास में, माफ कीजिए, कल का दिन श्रीलंका के इतिहास में काफी भारी था, काफी जो है जोरदार रहा दोस्तों नेगेटिव एस्पेक्ट से। क्यों? क्योंकि कल सुबह भी वो खबरें आ रही थी। कल सुबह की खबर ये थी कि कल बांग्लादेश के जो स्पो-, अ, माफ कीजिए बांग्लादेश नहीं, जो श्रीलंका के जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं तो दोस्तों महामाना, तो उन्होंने जो है रोशन नाम है उनका, रोशन महामाना, उन्होंने दोस्तों जो है श्रीलंका का जो क्रिकेट बोर्ड है वो भंग कर दिया था। भंग करने का मतलब जैसे हमारे यहां पर सरकार डिसॉल्व हो जाती है वैसे ही उन्होंने उसे भंग कर दिया। और दोस्तों इन्वेस्टिगेशन के जांच के निर्देश दिए हैं कि भाई भारत से और बाकी टीमों से इतने ज्यादा मैचेस जो श्रीलंका हार रही है उसका क्या कारण जो है वो लग रहा है आपको। और दोस्तों जो है एक नई 7 मेंबर की इंटरिम एक टेम्परेरी कमेटी बनाई गई है जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं और इस टीम का जो हेड, जो प्रेसिडेंट, इस 7 मेंबर इंटरिम कमेटी का जो मेंबर प्रेसिडेंट बनाया गया है वो श्रीलंका के पूर्व कप्तान, जिनकी कप्तानी में 1996 में श्रीलंका ने वर्ल्ड कप जीता था, जिनका नाम था अर्जुन रणतुंगा, तो उनको बनाया गया है। और दोस्तों कल शाम को भी वे मैचेस में भाई बांग्लादेश से भी श्रीलंकन टीम हार गई। फिलहाल स्थिति काफी खराब है श्रीलंकन टीम की। और श्रीलंकन टीम की बात करें तो दोस्तों जो है नीचे से अगर हम बात करें अभी वो तीसरे स्थान पर है और अभी लास्ट में, बिल्कुल लास्ट में अभी इंग्लैंड है। इंग्लैंड सिर्फ अभी तक दो, अगर हम बात करें दोस्तों 7 में से सिर्फ एक ही मैच अभी तक वो जीत पाई है और नीदरलैंड 7 में से 2 मैचेस जीते हैं, श्रीलंका ने 8 में से सिर्फ 2 मैचेस जीते हैं।
और जहां तक हम बात करें दोस्तों अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान छठे स्थान पर है और आने वाले दिनों में जैसे आज अफगानिस्तान का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से है, अगर आज का मुकाबला अगर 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 अफगानिस्तान जीत जाता है तो डेफिनेटली दोस्तों जो है ये ऊपर जा सकता है। ये जो है सेमीफाइनल में इसके पहुंचने के चांसेस बहुत ज्यादा लग रहे हैं अगर आज का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया को अफगानिस्तान हरा देता है। फिलहाल जो है दोस्तों भारत जो है अपनी नंबर वन पोजीशन जो है वो लेकर बैठा हुआ है। जबरदस्त परफॉर्मेंस भारत ने दी है और भारत का अब तो एक ही मुकाबला बचा है जो 12 नवंबर को नीदरलैंड के खिलाफ होगा। और आज अफगानिस्तान ऑस्ट्रेलिया का मैच होगा। कई सारे रिकॉर्ड हर रोज बन रहे हैं, हर रोज टूट रहे हैं। रोमांचक वर्ल्ड कप चल रहा है और दोस्तों इससे जुड़ी हर जानकारी जो जरूरी है वो हम आपको प्रोवाइड करते ही रहेंगे। और दोस्तों इसी बीच अफगानिस्तान की टीम जो है जो जबरदस्त फॉर्म में लग रही है और दोस्तों बांग्लादेश ये जो अफगानिस्तान के जो प्लेयर हैं भाई भारत में अपनी गेम को एंजॉय कर रहे हैं। इवन बीसीसीआई ने इनकी सहायता के लिए इनके मेंटोर के तौर पे भारत के पूर्व, पूर्व जो है तूफानी बल्लेबाज अजय जडेजा को भी इनका मेंटोर जो है वो जो, जो है दोस्तों रखा है, अपॉइंट किया हुआ है। और कल पूरी जो टीम है अफगानिस्तान की दोस्तों वो सचिन तेंदुलकर से भी मिली। Tendulkar meet Afghanistan on Monday ahead of their match against Australia. तो भाई इन्होंने सचिन ने जो है इनको क्रिकेट के कई सारे गुर दिए, इनको मोटिवेट किया और बांग्ला ये जो अफगानिस्तान की टीम है ये भी पूरी तरह से जो है आश्वस्त है और बेटर परफॉर्मेंस करने के लिए ये आज जो है मैदान में उतरेगी। Afghan team has a great time with the Sachin Tendulkar. Sachin Tendulkar की बात करें, हमने कुछ ही दिन पहले पढ़ा वानखेड़े स्टेडियम में दोस्तों इनका एक स्टैचू भी वो सेटअप किया गया है जो इनका होम ग्राउंड है। तो दोस्तों ये फिलहाल जो है खबरें हैं आप देख रहे हैं क्रिकेट से जुड़ी हुई और मैं बता दूं आपको इसमें कोई भी अभी तक बदलाव नहीं आया। दोस्तों नंबर वन अभी तक सबसे ज्यादा रन साउथ अफ्रीका के डीकॉक ने बनाए और सबसे ज्यादा विकेट उन्नीस जो है अभी तक ऑस्ट्रेलिया के ही जंपा ने जो है वो ली हुई हैं। और दोस्तों ये सारी की सारी न्यूज जो है वर्ल्ड कप से और भी जो भी न्यूज आएगी हम आप तक जो है दोस्तों वो जल्दी से पहुंचाते रहेंगे। साथ ही साथ मैं स्पोर्ट्स की बात कर ही रहा हूं तो स्पोर्ट्स के बारे में जल्दी से आपको बता दूं कि स्पोर्ट्स में अभी आपको पता है सैंतीसवीं नेशनल गेम्स गोवा में जो है उनका आयोजन हो रहा है, जिसका जो थीम है गेट सेट गोवा है। उसका जो मास्कोट था वो मोगा था, जिसका कोंकणी भाषा में मतलब प्यार है, लव है। और दोस्तों साथ ही साथ जूनियर जो नेशनल जो गेम्स हैं thirty eighth national junior athletic championship, और ये लड़कों और लड़कियों दोनों की है दोस्तों। ये तमिलनाडु द्वारा जो है वो ऑर्गेनाइज की जा रही है, जिसमें जो है जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम चेन्नई में जो है दो, दो हजार से भी बाईस सौ से भी ज्यादा एथलीट जो है उनतीस अलग अलग स्टेटों से हैं यहाँ पर हिस्सा लेने के लिए पहुंच चुके हैं। तो इसका वेन्यू इंपॉर्टेंट है हमारी thirty eighth national junior athletic championship और तमिलनाडु में यहाँ पर ये होने जा रही हैं, तो ये भी साथ साथ आपको याद रखना है। इसके बाद पहले ही सेक्शन में हम बात करेंगे आज के इंपॉर्टेंट जो है इंपॉर्टेंट डेज ऑफ नवंबर में। दोस्तों हम जो है अभी कर भी चुके हैं, हर रोज करेंगे नवंबर जब तक खत्म नहीं होता। और नवंबर में जो जब मैं जिक्र करता हूं तो दोस्तों पहले नवंबर को हमारा पंजाब डे है, उस दिन हमारा हरियाणा डे है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं नौ नवंबर की, दोस्तों उस दिन उत्तराखंड डे जो उत्तर प्रदेश से अलग होकर बना, और इसके अलावा 15 नवंबर को है झारखंड डे। 15 नवंबर को जिस दिन झारखंड बना था उस दिन बिरसा मुंडा दोस्तों, जो कि बहुत एक तरह से देवता की पदवी, बहुत महान जो है भाई एक पदवी रखते हैं जनजातियों में, ट्राइबल्स में, जिन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ जो है 20वीं शताब्दी के अंत में एक संघर्ष लड़ा और जो है इनका जन्मदिन होता है। और इस वजह से 15 नवंबर को government of India Birsa Munda के जन्मदिन पर जनजातीय दिवस भी सेलिब्रेट करती है, नेशनल ट्राइबल्स डे, जनजातीय दिवस। और इसके अलावा जो है 5 नवंबर को सुनामी अवेयरनेस डे, 7 को इन्फेंट प्रोटेक्शन डे, 10 को साइंस डे, दोस्तों ये वर्ल्ड साइंस डे है। फिर 12 को निमोनिया डे, 13 को वर्ल्ड काइंडनेस डे, 14 को नेहरू जी का जन्मदिन और ये नेशनल चिल्ड्रंस डे के रूप में है सेलिब्रेट किया जाता है। फिर दोस्तों 19 नवंबर को जो है हमारे इंदिरा गांधी जी, पूर्व प्रधानमंत्री, अकेली भारतीय महिला प्रधानमंत्री, इनका जन्मदिन होता है। और दोस्तों हम इंटरनेशनल मेंस डे और इस दिन साथ ही साथ वर्ल्ड टॉयलेट डे भी वो ऑब्जर्व किया जाता है। फिर 21 को वर्ल्ड टेलीविजन डे होता है। फिर 26 को अगर मैं बात करूं आखिर में दोस्तों, एक तो वर्गेश कुरियन जी का जन्मदिन होता है। वर्गेश कुरियन के जन्मदिन की वजह से हम इस दिन नेशनल मिल्क डे के रूप में इसे सेलिब्रेट करते हैं। और दोस्तों मिल्क डे हमारी जो व्हाइट रेवोल्यूशन थी, हमारा जो ऑपरेशन फ्लड था, उसको शुरू करने में वर्गेश कुरियन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था और इस वजह से उनका जन्मदिन। साथ ही साथ आपको याद रखना है जो इंटरनेशनल मिल्क डे है वो हम जो है दोस्तों 1 जून को ऑब्जर्व करते हैं। 1 जून इंटरनेशनल मिल्क डे, 26 जो है नवंबर नेशनल मिल्क डे है। साथ ही साथ इस दिन 2 साल 11 महीने 18 दिन के बाद हमारा संविधान जो है उसको बनकर वो कंप्लीट हो गया था और जो है इस दिन इसीलिए दोस्तों हम इसे हैप्पी कॉन्स्टिट्यूशन डे या नेशनल लॉ डे भी जो ऑब्जर्व करते हैं। इस दिन संविधान को अडॉप्ट कर लिया गया था। दोस्तों इस दिन संविधान के ऊपर दो सौ चौरासी मेंबर्स ने साइन कर दिए थे। हालांकि ये कंप्लीट तो 24 तारीख को ही हुआ, 26 को ये दोस्तों अडॉप्ट हुआ और फिर 26 जनवरी 1950 को इसे लागू कर दिया गया था। छोटे-छोटे शब्दों में से कई सारे एग्जाम पे पेपर आ जाते हैं, तो इसीलिए उनके बारे में हमें साथ-साथ है जरूर जो है वो पता होना चाहिए। तो दोस्तों आखिर में जो है गिरिराज से जुड़े 15 प्रश्न भी पढ़ेंगे हम। दोस्तों गिरिराज से जुड़े ये 15 प्रश्न, जिसमें से भाषाई आधार पर भारत में पहला राज्य उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश बना। और दोस्तों इसमें सबसे बड़ा जो रोल है वो पी श्रीमालू जी का था। शिवाजी का राज्याभिषेक रायगढ़ में 1674 में हुआ। भारत का attorney general of India article 76 में डिफाइंड है। सूर्या की सबसे ऊपरी परत को कोरोना बोलते हैं। साइलेंट वैली परियोजना ये दोस्तों केरला से जुड़ी हुई है। भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण जो है ये दोस्तों जो है 2003 में चेन्नई में इसकी शुरुआत हुई। फिर भारतीय में रजत क्रांति जो है ये अंडों और चिकन से जुड़ी है। रजत का मतलब सिल्वर रेवोल्यूशन। फिर पहला विंबलडन दोस्तों, विंबलडन जो ग्रैंड स्लैम जो इंग्लैंड में होता है, यूके में होता है, 1877 में शुरू हुआ।
फिर सबसे बड़े नदी द्वीप जो है वो कहाँ पर है? और भाई वो जहाँ पर है, पहले मैं इसको फ़ोन को थोड़ा साइलेंट कर लेता हूँ, बार बार ये डिस्टर्ब कर रहा है। लीजिए, इसको साइलेंट कर दिया है। और दोस्तों, सबसे बड़ा नदी द्वीप जो है वो असम में है, विश्व भारती यूनिवर्सिटी वेस्ट बंगाल में है, जो कि जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने जो है दोस्तों बनाई थी। टोडरमल को जो है मुशर्रफ दीवान की उपाधि से नवाजा गया था। बारालाचा दर्रा ये हिमाचल और लद्दाख को जोड़ता है। मुख्यमंत्री शगुन योजना जो है हिमाचल में गरीब लड़कियों की शादी के लिए है। फ्लाइंग फेस्टिवल जो जुंगा शिमला में होता है। और एशियन गेम्स की राष्ट्रीय कबड्डी टीम में दोस्तों जो पांच खिलाड़ी शामिल थे और इनमें से जो कप्तान थी रितु जो है वो भी himachalpradesh से ही थी। तो ये भी आपको साथ साथ है याद रखना है। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन और इसके बाद जो है हम कल जो हमने पढ़े थे प्रश्न उसके एमसीक्यूज है आपके साथ साझे करूंगा। लेकिन साथ साथ जो विद्यार्थी आ रहे हैं सभी से निवेदन, सेशन को शेयर लाइक है जरूर जो है कर दिया करें ताकि और भी विद्यार्थी हमारे हिमाचल के हमसे जुड़ सकें और बेटर जो है दोस्तों हमारी जो टीम को मोटिवेशन मिले और हम और जो है बेटर परफॉर्म कर पाएं। तो यहां पर कल हमने जो पढ़ा दोस्तों, पहला जो प्रश्न था वो था इनमें से किसे यूनाइटेड नेशन का ये अर्थ अवार्ड 2023 जो है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा दिया गया। तो इसका जो आंसर है वो डी है, तीनों ही हैं, जोसफिना, फुंडेको और जोस, ये तीनों ही नाम है जिनको ये इस साल के अवार्ड है वो दिया गया। फिर अगला प्रश्न है व्हाइट हाइड्रोजन जो है डिस्कवरी रिसेंटली किस कंट्री के साइंटिस्ट ने की थी? हमने पढ़ा था दोस्तों ये फ्रांस के साइंटिस्ट ने जो है इसकी डिस्कवरी की। इसके अलावा दोस्तों दुनिया में already green hydrogen, brown hydrogen, pink hydrogen, blue, grey, yellow इनकी ऑलरेडी डिस्कवरी हो चुकी है। फिर इंडियन एयरफोर्स ने ईस्टर्न स्काई एक्सरसाइज जो है कौन से शहर में आयोजित की? लखनऊ, जोधपुर, शिलोंग या कलकत्ता? तो इसका जो सही उत्तर शिलोंग है। शिलोंग में दोस्तों मेघालय की कैपिटल में ये जो है ये स्काई एक्सरसाइज आयोजित की गई। फिर जो है सीबीएसई ने अपना नया एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है कहां पर एस्टेब्लिश जो है करने का निर्णय लिया है? तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वो यूएई है। यहां पर मैं इसको सही भी कर देता हूं, B is not the correct answer, A इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। और पांचवा क्वेश्चन था इंडियन नेवी की दोस्तों आज तक की सबसे बड़ी सेलिंग चैंपियनशिप, ये जो रेसिंग है ये जिसको रिगट्टा नाम दिया जाता है, ये कहां पर आयोजित हो रही है दोस्तों? इसका जो सही उत्तर है वो है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में ये जो है आप तस्वीरें देख रहे हैं सेलिंग चैंपियनशिप की जो नेवी द्वारा जो आयोजित की गई। तो दोस्तों इसी के साथ जो है कल का जो सेशन है, कल के जो एमसीक्यूज है वो खत्म, और अभी हम आज के एमसीक्यूज है उनको जो है वो पढ़ेंगे, उनको जो है साझा करेंगे। तो आज का जो पहला जो प्रश्न है वो है दोस्तों, यहां पर पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पहला प्रश्न है, बताएं इनमें से कौन सी टीम द्वारा जो है दोस्तों वुमेन एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी है वो जीत ली गई है।
आपको बता दूं ये जो वुमेन एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी है ये जो है दोस्तों झारखंड की कैपिटल रांची में ये खेली गई थी और फाइनल में जो है भारत और जापान की टीम जो है वो पहुंची थी और फाइनल में चार जीरो से हरा के भारत ने जापान को दोस्तों ये जो चैंपियनशिप है जीत ली है। भारतीय हॉकी टीम की ही एक खिलाड़ी जिनका नाम है सलीमा, सलीमा तेते, इनको जो है दोस्तों वो जो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट या वुमेन ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड है वो दिया गया है। और भारत की एशिया की दस टीम्स ने इसमें हिस्सा लिया था और दोस्तों झारखंड द्वारा ये आयोजित की थी। झारखंड का अगर जिक्र करूं, स्टार्टिंग में ही पढ़ा था, पंद्रह नवंबर दो हज़ार को इस नए राज्य का गठन हुआ था। पंद्रह नवंबर को जनजातीय दिवस भी सेलिब्रेट किया जाता है। मुख्यमंत्री हेमो, हेमंत सोरेन जो हैं और महेंद्र सिंह धोनी जैसे और कई बड़े प्लेयर जो हैं दोस्तों झारखंड से, रांची से हैं, आज तक वो आए हुए हैं। फिर उसके बाद जो है दूसरे प्रश्न की बात करेंगे। दूसरे प्रश्न से पहले बता दूं, एशियन गेम्स में भारतीय महिला हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जो है वो लेकर आए थे, लेकिन यहां पर इन्होंने गोल्ड मेडल जो है वो जीत लिया है। फिर उसके बाद जो हमारा अगला जो क्वेश्चन है वो है, आप बताएं फिफ्टी फोर्थ जो इंटरनेशनल फेस्टिवल ऑफ इंडिया है ये दोस्तों भारत के कौन से शहर में आयोजित होने वाला है। बीस तारीख को बीस नवंबर से इसकी शुरुआत होगी। तो बताएं मुंबई, दिल्ली, गोवा या बेंगलुरु, क्या है इसका सही उत्तर? सही आंसर है जल्दी से दें मुझे आप। और इसके सही उत्तर की अगर हम बात करें तो दोस्तों ऑलरेडी मैं आपको बता भी चुका हूं, जैसे जब हमारे जो सत्यजीत रे फिल्म अवार्ड की बात हुई थी, जब आज से एक महीने पहले जब अनाउंस किया गया था, उसके बाद भी कई बार बता चुका हूं कि दोस्तों ये जो अवार्ड है ये award international film festival of India में दिया जाएगा और ये अवार्ड इस साल जो है हॉलीवुड के एक्टर माइकल डगलस को जो है ये अवार्ड दिया जाना है। और दोस्तों ये अवार्ड जो है ये fifty fourth international film festival में दिया जाएगा जो कि बीस नवंबर से गोवा में आयोजित होने वाला है। इसकी पूरी जानकारी जो है दी इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर ने। और दोस्तों इसके अलावा यहाँ पर गोल्डन पीकॉक अवार्ड और कई सारे अवार्ड हैं यहाँ पर वो दिए जाने वाले हैं। फिर इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा अगला प्रश्न है, बताएं इनमें से कौन जो व्यक्ति है जिसको भारत का नया चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, जिसे हम सीआईसी बोलते हैं दोस्तों, नियुक्त किया गया। हीरालाल समरिया, रघु श्रीनिवासन, कमला शरीन या रघुबर दास। इसका जो है सही उत्तर देना है नितिन धीमान जी। और अगर मैं बात करूं जो है रघु श्रीनिवासन की, ये तो हमारे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के जो है ये चीफ हैं, उनका चीफ बनाया गया। कमला शरीन की बात करूं, कमला शरीन को जो है दोस्तों फिलहाल ये अमेरिका की, यूएसए की, इंडोनेशिया में अपनी जो दोस्तों एम्बेसडर जो है वो नियुक्त की गई हैं, भारतीय मूल की हैं तो चर्चा में है। रघुबर दास, इनको रिसेंटली ही उड़ीसा का गवर्नर जो है बनाया गया। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है दोस्तों जो है ए, ए मतलब जो है भाई इसका मतलब है यहाँ पर आंसर जो आएगा वो आएगा हमारा हाँ जी, तो इसका जो जो उत्तर आएगा वो ए आएगा। ए का मतलब है Hira Lal Samariya is the correct answer. मैं साथ ही साथ आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, ये जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, यहाँ यहाँ पर मैं बता दूं, ये जो हमारा जो डिपार्टमेंट है हमारा इंफॉर्मेशन का आ, आ, जो कमिश्नर का, ये दोस्तों जब आरटीआई एक्ट की स्थापना की गई थी 2005 में, जब कई सारे संघर्ष के बाद पार्लियामेंट ने दोस्तों जो है इस ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की थी, और क्योंकि ये इसी एक्ट के थ्रू पावर लेता है इंफॉर्मेशन कमिश्नर, तो इसीलिए इस बॉडी को हम स्टैचुरी बॉडी बोलते हैं। याद रखें ये जो स्टैचुरी बॉडी है आमतौर पे दो तरह की होती हैं दोस्तों, या तो रेगुलेटरी या फिर क्वासी जुडिशियल। तो एक तरह से क्वासी जुडिशियल है, इंफॉर्मेशन से जाड़े सारे जुड़े हुए मामले जो है यही निर्धारित करती है, और इसका ही काम है कि दोस्तों राज्यों में भी आगे इंफॉर्मेशन कमिश्नर की नियुक्ति करना। पहले ये इंफॉर्मेशन कमिश्नर हुआ करते थे, अब ये चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होंगे जिनका नाम हीरालाल समरिया है। फिर उसके बाद जो है दोस्तों, उससे पहले मैं आपको एक और बात बता दूं, कभी-कभी इस तरह के कई सारे प्रश्न आते हैं, जैसे भारत में एजुकेशन का राइट कब आया, 2002 में आया। इंफॉर्मेशन का राइट कब आया, तो 2005 में आया। मनरेगा कब शुरू हुई, 2006 में शुरू हुई। भारत में जो बच्चों की जो वोट डालने का जो अधिकार है 21 से 18 कब किया गया, वो 1989 में, 1999 में किया गया। पंचायती राज भारत में सबसे पहली बार कब आया, वो 1959 में दोस्तों राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट में लागू किया गया। इस तरह के कितने ही सारे प्रश्न जो हैं वो सीधे सीधे पूछ लिए जाते हैं, तो उन प्रश्नों का भी उत्तर आपको साथ साथ जरूर जो है पता होना चाहिए। तो इसका जो सही उत्तर है वो ए है, Hiralal Samariya is the correct answer of this question. और दोस्तों यहां पर आप तस्वीर देख रहे हैं और राष्ट्रपति द्वारा जो है इनको शपथ जो है वो दिलाई जा रही है। नाम याद रखें, that is the Hiralal Samariya is the correct answer. फिर अगला जो प्रश्न है वो है हमारी जो महिला और बाल विकास मंत्रालय है, इन्होंने दोस्तों बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो अभियान है उसको बढ़ावा देने के लिए किस चैनल के साथ करार किया है? कलर्स, जी टीवी, सोनी या स्टार प्लस? का क्या है इसका सही उत्तर? नितिन धीमान के अलावा और भी जो विद्यार्थी जुड़े हुए हैं वो भी साथ साथ जो हैं वो उत्तर दे सकते हैं। और दोस्तों अगर इस प्रश्न के उत्तर की बात करें, इसका जो सही उत्तर है वो कलर टीवी है। तो कलर्स के साथ ये जो ये किया है दोस्तों, और मैं आपको बता दूं ये हमारी women and child development minister जो है स्मृति ईरानी जी हैं। दूसरा, अगर मैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करूं, जिसमें दोस्तों वुमेन एम्पावरमेंट की बात की गई है और इनके तहत लोगों व लड़कियों का दोस्तों, ऐसी लड़कियां जिनकी उम्र अभी भी 10 साल से छोटी है और उनके नाम पर एक अकाउंट खोला जाता है और उस अकाउंट का जो नाम है, हाँ जी, उस अकाउंट का नाम नितिन धीमान बता सकते हैं आप, क्या है उस अकाउंट का नाम? हाँ जी दोस्तों, उस अकाउंट की विशेषता क्या है? उस अकाउंट की विशेषता है कि भाई उस अकाउंट में आपको ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिलता है। आपको एक बार पैसे डिपॉजिट किए तो आपको उस लड़की की हायर एजुकेशन जब उसकी उम्र 18 साल होगी और जब उसकी उम्र 21 साल होगी तब आप अपना पूरा पैसा निकाल सकते हैं। और उस अकाउंट को नाम क्या दिया गया है, I hope so अभी नितिन धीमान या बाद में जो विद्यार्थी जुड़े हुए हैं हमसे ऑफलाइन देखेंगे, वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में इसका नाम बताएंगे। आसान है और भाई आपको पता भी ज़रूर होना चाहिए। तो स्मृति ईरानी जी ने है ये दोस्तों गठबंधन किया है। फिर इसके बाद जो है हमारी दोस्तों आज के यही क्वेश्चंस थे, आपको याद होगा, पता होगा, कल हमने अपने करंट अफेयर में एक और नया सेशन जोड़ा है दोस्तों, ताकि हम जो है भाई नए करंट अफेयर से अपडेट रहें। तो जो ऑल इंडिया रेडियो दोस्तों जिनकी वेबसाइट है, उन पर जो हर रोज न्यूज़ अपडेट होती हैं उनको भी न्यूज़पेपर के साथ साथ है आपके समक्ष में लेकर आऊंगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ऑल इंडिया रेडियो। और यहाँ पर गुड आफ्टरनून जो है, चलिए कोई बात नहीं। तो दोस्तों जो है यहाँ पर जो ऑल इंडिया रेडियो की बात करें तो जो ब्रिटिश फिल्म है दोस्तों जिसका नाम है कैचिंग डस्ट जो है दोस्तों, ये जो fifty fourth international film festival Goa में शुरू होगा 20 तारीख से, 20 नवंबर से, वहां पर जो है ये फिल्म दिखाई जाएगी। ब्रिटिश फिल्म है कैचिंग डस्ट जो है, और ये दो, दोस्तों गोवा में फेस्टिवल ये 20 नवंबर से लेकर 28 नवंबर तक होने वाला है। और क्लोजिंग जो सेरेमनी है वहां पर अमेरिकन फिल्म जिसका नाम है फीदर वेट, स्टार्टिंग में उसकी ओपनिंग सेरेमनी में कैचिंग डॉग, कैचिंग डस्ट माफ कीजिए, और क्लोजिंग सेरेमनी में फीदर वेट ये जो मूवी दिखाई जाएगी। और दोस्तों ये सारी जानकारी जो अनुराग ठाकुर जी ने दी है, और इसके साथ माइकल डगलस हॉलीवुड स्टार, उनको भी दोस्तों सत्यजीत रे फिल्म अचीवमेंट अवार्ड के साथ जो है वो सम्मानित किया जाएगा। इस 9 दिन के फेस्टिवल में 270 से ज्यादा मूवीज दिखाई जाएंगी, जो कि दोस्तों इंडियन और इंडिया की कई सारी लैंग्वेजेस और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की मूवीज हैं यहाँ पर वो प्रसारित की जाएंगी। ये सारी जानकारी दी है। इन दोनों मूवीज के नाम याद रखें, कैचिंग डस्ट और दूसरी है फीदर वेट। गोवा का अगर जिक्र करूं, गोवा में इस साल जो है अभी वहां पर नेशनल गेम्स भी हो रही हैं, थर्टी सेवंथ नेशनल गेम्स, और पहली बार वहां पर जो है वो गेम्स करवाई जा रही हैं। वहां के मुख्यमंत्री का नाम प्रमोद सावंत है, और दोस्तों वो जो गेम है उनका जो थीम है गेट सेट गोवा है, मास्कोट मोगा है। ये सारी चीजें भी आपको साथ साथ हैं जरूर जो है वो याद रखनी है। फिर prime minister Modi praise Vidit Gujrathi and Vaishali. दोस्तों ये दो प्लेयर हैं भारत के, एक है विदित और दूसरी है वैशाली, और इन्होंने फिडे ग्रैंड स्विस ओपन, दोस्तों ये जो फिडे है चेस से जुड़ा टूर्नामेंट है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, जैसे फीफा फुटबॉल को ऑर्गेनाइज करता है, ये इंटरनेशनल चेस फेडरेशन चेस को जो है ये दोस्तों जो करता है रेगुलेट। और इन्होंने यहाँ पर ये स्विस ओपन, स्विट्जरलैंड का दोस्तों ये जो ओपन टूर्नामेंट है इसे जीता है। आपको प्रश्न सीधा सीधा भी पूछा जा सकता है। और यहाँ पर अगर मैं जब ये वैशाली की तस्वीर देख रहा हूँ, मुझे वैशाली की तस्वीर देखकर दोस्तों जो है वो भारत के जो प्लेयर हैं रामानुज, उनकी जो है याद आ रही है, बिल्कुल वैसे ही शक्ल इनकी लग रही है। तो विदित और वैशाली किस गेम से जुड़े हुए हैं, तो आपको सीधा प्रश्न ऐसा ही पूछा जा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए ये दोनों ही चेस के प्लेयर हैं। फिर उसके बाद जो है भाई अगली जो न्यूज़ है वो है भाई इन्होंने दोस्तों आज ईरान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जिनका नाम डॉक्टर सैयद इब्राहिम राइजी है, तो सैयद इब्राहिम के साथ प्रधानमंत्री जी ने है बात की है। और दोस्तों दोनों लीडर्स ने वेस्ट एशिया रीजन, खास तौर पे जो इसराइल और हमास का जो कन्फ्लिक्ट है वहां पर कैसी स्थिति है उसके ऊपर गंभीर स्तर पर एक दूसरे से बातचीत की और भविष्य में एक दूसरे का साथ देने का वायदा भी किया। यहां पर जब ईरान का बात चली ही है, मैं जल्दी से आपको बता दूं दोस्तों, मोहम्मदी जो है, मोहम्मदी आपको जो है कल भी बताया था, ये ईरान की ही एक लड़की है जिसे इस साल का जो है नोबेल प्राइज जो है पीस के क्षेत्र में मिला है। तो मोहम्मदी, मैं यहां पर यह भी बता दूं सारे विद्यार्थियों को जो मेरे इस सेशन को देखते हैं, मैंने कल शाम को दोस्तों पूरे अक्टूबर के एक करंट अफेयर जो है पढ़ाए थे, जिसमें अक्टूबर के सारे A to Z current affair मैंने कवर कर दिए थे। तो अगर आपके पास दोस्तों जो है टाइम हो और अगर आप जो है पूरे अक्टूबर के करंट अफेयर देखना चाहते हो तो भाई हमारे इसी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कल अगर शाम का अगर करंट अफेयर देखेंगे वो पूरा का पूरा उसमें ब्यौरा है वो दिया हुआ है, तो वो भी साथ साथ है, जरूर देख लें। और उनका जो नाम था वो नूरा मोहम्मदी था। वेरी गुड जी। फिर उसके बाद दोस्तों ये हमारी अर्बन अफेयर मिनिस्ट्री ने तीन दिन का women for water, water for women campaign शुरू किया है। सबसे पहले तो housing and urban affair ministry ये हरदीप पुरी हैं और दोस्तों ये जो women for water, water for women campaign शुरू किया है ताकि दिवाली को जो है सेलिब्रेट किया जा सके, जिसमें दोस्तों कहा गया है कि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं, यहां पर मैं बता दूं सेल्फ हेल्प ग्रुप का मतलब है ये आठ से दस महिलाएं या कोई भी पुरुष हो दोस्तों जो कि कोई ऐसा काम, ऐसा एनजीओ, ऐसा इनिशिएटिव लेना चाहते हैं जिसमें समाज की जो है भलाई या समाज को आर्थिक तौर पे मजबूत किया जा सके, उसे हम बोल देते हैं। और दोस्तों ये will visit करेंगे पचास से ज्यादा fifty water treatment plants of their campaign. दोस्तों जो वाटर कैंपेन, जो वाटर प्लांट लगे हैं जो कि वाटर की ट्रीटमेंट, वाटर को प्योरीफाई कर रहे हैं, और it aided aim is to provide the platform for the inclusion of women. और इन दोस्तों कमीशंस में, इन कमेटीज में ज्यादातर महिलाएं होंगी और वाटर प्लांट सही से ट्रीट कर रहे हैं, पानी को स्वच्छ कर रहे हैं, इसके ऊपर जो है ये अपनी रिपोर्ट है ये हमारी अर्बन अफेयर मिनिस्ट्री को प्रोवाइड की जाएगी। और ये कैंपेन है दोस्तों, ये हमारी मिनिस्ट्री, हमारी जो ministry flag scheme scheme Atal mission for rejuvenation and urban transformation, अगर मैं इसका जिक्र करूं दोस्तों, इसको शॉर्ट फॉर्म में नाम दिया जाता है अमृत का। मैं इसको लिख देता हूं अमृत। अमृत का मतलब है रेजुविनेशन एंड अर्बन ट्रांसफॉर्मेशन। दोस्तों किसी समय पर अमृत स्कीम का नाम J N N U R M हुआ करता था, Jawaharlal Nehru urban renewable mission, लेकिन भाई पिछले कुछ सालों में इसका नाम अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रख दिया और उसी के तहत ये अर्बन अफेयर मिनिस्ट्री ने इसे लॉन्च किया है, women and for water and water for women championship. तो दोस्तों इसी के साथ जो है मुझे लगता है कि हमारा ये वाला जो हिस्सा है ये भी खत्म हो गया। ये वाला जो हिस्सा है जो कि हमारा ऑल इंडिया रेडियो से जुड़ा हुआ था। फिर आज के न्यूज़पेपर की सुर्खियां देखेंगे हम। न्यूज़पेपर की सुर्खियां जो है वो क्या बोलती हैं भाई। न्यूज़पेपर की सुर्खियों में सबसे पहले दोस्तों ये आप तस्वीर देख रहे हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी की, governor delaying crucial bills a matter of concern. दोस्तों ये कई बार राज्यों में देखा गया है कि सरकार और गवर्नर के बीच अच्छी तालमेल ना बैठने की वजह से वहां पर जो है बहुत सारे ऐसे बिल जो कि पब्लिक सेफ्टी में, जो कि पब्लिक जो है कन्वीनियंस के लिए जो है दोस्तों सरकारें लेकर आती हैं, लेकिन तालमेल सही नहीं है तो सही समय पर उनको बिल को पास नहीं किया जाता, इंप्लीमेंट नहीं किया जाता और ये मैटर ऑफ कंसर्न है। इसको लेकर सीजीआई ने जो है कल बात की। CJI ask why government should be made to approach the court for the governor to act. तो भाई आमतौर पे होता क्या है कि इस तरह के जो मसले हैं फिर राज्य सरकारें जो हैं वो हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में अपील करती हैं। ऐसे कितने ही मामले हमने रिसेंटली पंजाब गवर्नमेंट के साथ, हमने जो है मामले दिल्ली गवर्नमेंट के साथ देखे और ही at matter must be sorted out. और मैटर जो है भाई जुडिशरी में आने की बजाय दोनों को ही सॉर्ट आउट करना चाहिए, तभी बेहतर तरीके से डेमोक्रेसी काम कर, कर पाएगी। तो ये सारा कुछ जो है कल डी वाई चंद्रचूड़ जी जो हमारे भारत के पचासवें सीजीआई हैं उन्होंने ये बात की। यहाँ पर मैं जल्दी से बता दूं दोस्तों, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है सुप्रीम कोर्ट का टॉप मोस्ट जज होता है। सुप्रीम कोर्ट में टोटल तैंतीस प्लस एक टोटल जो है चौंतीस जज होते हैं और thirty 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 three plus one. हालांकि जब भारत को आज़ादी मिली थी, हाँ जी, जब भारत को आज़ादी मिली थी तब सात ही जज हुआ करते थे। अब दोस्तों टोटल ये चौंतीस जज हैं और जो है इनकी जो रिटायरमेंट एज है वो दोस्तों अभी सिक्सटी जो है फाइव रहती है, सिक्सटी टू या sixty five, I think sixty five जो है इनकी रिटायरमेंट एज है। सुमन अगर मैं सही बोल रहा हूं तो मुझे बताएं, गलत बोल रहा हूं फिर भी बताएं। और जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है दोस्तों जो है इनका भी जो रिमूवल है वो बिल्कुल प्रेसिडेंट जैसा ही रिमूवल जो है वो रहता है। और भारत में जो है पहले जो चीफ जस्टिस थे उनका नाम हीरा लाल कनिया था और अभी जो है डी वाई चंद्रचूड़ हैं। और भारत में दो हज़ार सत्ताईस में जो पहली बार महिला चीफ जस्टिस बनेगी जिनका नाम बी वी नागरत्ना होगा। और सुमन भी बोल रही है कि सर आप ठीक हो, पैंसठ साल इनकी रिटायरमेंट एज है वो रहती है। फिर दोस्तों वो हमारे I F F I international film festival of India की बात है जो कि आपको मैं ऑलरेडी जो है बता चुका हूं। फिर दोस्तों हीरालाल समरिया भारत के नए चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बनेंगे, इसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको आज के एक प्रश्न में जो है बता चुका हूं। फिर दोस्तों क्वाड, एक ये शब्द यूज किया गया है क्वाड आईपीएमडीए। आईपीएमडीए का मतलब है Indo Pacific maritime domain awareness initiative, proof of our commitment a free Indo Pacific. दोस्तों यहां पर मैं बता दूं क्वाड का मतलब होता है चार, और ये चार कंट्रीज हैं भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए। मैं रिपीट कर दूं, Bharat, Japan, Australia, USA, इन्होंने कुछ साल पहले दोस्तों इन चार देशों का ये एक ग्रुप का निर्माण किया था ताकि जो इंडो पैसिफिक ओशन है, इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन, वहां पर चाइना का जो बढ़ता हुआ प्रभाव है उसको कम किया जा सके, उनके इन्फ्लुएंस को खत्म किया जा सके। और दोस्तों अभी जो है ये इस तरह के जो इनिशिएटिव हैं, कल हमारे जो एडमिरल हैं हरि कुमार, इन्होंने कहा है कि ये जो है भाई हम भारत अपनी कमिटमेंट को लेकर, ताकि यहाँ पर शांति बनी रहे, यहाँ पर बिजनेस को लेकर कोई समस्या ना आए, तो अपनी कमिटमेंट को लेकर पूरी तरह से तैयार है। तो Indo Pacific domain awareness initiative ये अनाउंस किया है by the Quad grouping is a treatment to the commitment to a free, यहां पर इस पूरे इलाके को free, open, inclusive and rules based जो है ये हो, और इसको लेकर भारत भी अपना पूरा जो है सहयोग है बाकी कंट्रीज के साथ देने को वो तैयार है। फिर दोस्तों आरबीआई से जुड़ी न्यूज है, could raise rates if oil see sustainable rise, तो मॉर्गन स्टैनली। दोस्तों यहां पर ये सबसे पहले तो बता दूं, ये जो है कुछ दिन पहले बताया था, जैसे कुछ अंतर्राष्ट्रीय एजेंसीज होती हैं स्टैंडर्ड एंड पुअर, मूडी, वैसे ही एक और ऑर्गेनाइजेशन है मॉर्गन स्टैनले, ये भी एक क्रेडिट ट्रेडिंग एजेंसीज की तरह ही काम करती है। अंतर्राष्ट्रीय जो है, जो है अर्थ, अर्थव्यवस्था को लेकर ये जो अपनी टिप्पणियां करती रहती है। और मॉर्गन स्टैनली ने कहा है कि भाई अगर जो दोस्तों जो है oil see sustain, oil see sustained rise, अगर ऑयल के जो प्राइस हैं दोस्तों लगातार वो अगर बढ़ते रहे, क्योंकि अभी हमने कल पढ़ा था कि जिस तरह से अभी सऊदी अरेबिया और रशिया ने अपने जो तेल की दोस्तों जो प्रोडक्शन है उसको कम किया है ताकि इनके जो प्राइसेस हैं स्टेबल रहें या इंक्रीज हों, तो अगर ऐसा रहता है तो भविष्य में ऐसा लग रहा है कि आरबीआई को अपने रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो इंक्रीज करने पड़ेंगे। रेट ऑफ रेट इंक्रीज करने का मतलब है कि भारत में ब्याज और महंगा होगा दोस्तों लोन्स के ऊपर। अगर ऑलरेडी आपका लोन चल रहा है कोई गाड़ी का, घर का, तो उनकी जो ईएमआईज हैं वो भी महंगे होने के आसार जो हैं वो लग रहे हैं। तो ये सारी भविष्यवाणी मॉर्गन स्टैनली ने जो है की है दोस्तों, और अगर इस तरह के जो हालात हैं हमें देखने को मिलते हैं। तो ये था हमारा आज का जो है क्वेश्चन, लास्ट की न्यूज। आई होप सो सारी न्यूज आपको अच्छी लगी होंगी। अगर ये हमारी न्यूज आपको अच्छी लगती है, सेशन को जरूर साझा कर दिया करें, सेशन को जरूर लाइक कर दिया करें। दोस्तों उम्मीद यही करते हैं हर रोज कि सेशन बेहतर से बेहतरीन तरीके से, बेहतरीन कंटेंट से, बेहतरीन मोटिवेशन से, बेहतरीन फैक्ट से, बेहतरीन कॉन्सेप्ट से सब कुछ भर के आपको दिया जाए, ताकि एक सेशन में एक कंप्लीट और जो है परफेक्शन जो है वो हम ला सकें। बस आपसे निवेदन है कि सेशन को शेयर लाइक जरूर कर दें, और ये जो पूरी पीडीएफ है थोड़े समय बाद ही मैं हमारे जो टेलीग्राम चैनल है जिसका डिस्क्रिप्शन हमारे इस वीडियो के लिंक में है, वहां पर आप क्लिक करेंगे तो वहां पर सीधा पहुंच जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पर, वहां पर जो है आपको ये प्राप्त होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं लास्ट में फिर बता दूं, अगर आपको पूरे करंट अफेयर देखने हैं करंट दोस्तों अक्टूबर महीने के, तो आप जो है हमारे वीडियो को जरूर देखें। कल मैंने दो घंटे की क्लास ली थी, फास्ट मोड में देखेंगे तो एक घंटे में कंप्लीट हो जाएंगे। और उसकी दोस्तों जो उसकी जो पूरी पीडीएफ है वो भी मैं आप आपके साथ है साझा करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।